Hello all the GW soldiers, स्वागत है आप लोगों का gate wallah पे। एंड आज हमारे साथ हैं मैकेनिकल के all India rank 34 and 36। So a very warm welcome to Aman, who is all India rank 34 in mechanical gate 2023, and Ekmishal, who is all India rank 36 in gate mechanical 2023। तो बेटा आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और सबसे पहले तो congratulations to both of you, you have exceeded the expectations। आप लोगों ने बहुत बेहतरीन परफॉर्म किया है।
Thank you sir,
Thank you sir, thank you so much.
तो बेटा ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रिविलेज है कि एक साथ हमारे पास ना दो दो ऑल इंडिया रैंकर्स हैं और वो भी लगभग इनकी रैंक्स जो है वो बहुत क्लोज है, 34 एंड 36।
thank you so much sir.
मैं सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगा अमन और एकमिशाल के मार्क्स में कितना डिफरेंस है, तो मुझे नहीं लगता बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा। तो अमन आपके मार्क्स कितने थे एग्जैक्टली?
तो 75।
ओके, एंड एकमिशाल आपके?
सर मेरे मार्क्स है 74.33।
देख सकते हैं आप लोग, तो लगभग बहुत क्लोज मामला था। मेरे ख्याल से शायद नेगेटिव मार्किंग में एक आध किसी क्वेश्चन में ऐसा कुछ हुआ होगा जिससे ये रैंक जो है 34 36 हो गई है। बट एनीवे बहुत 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 अच्छा लग रहा है आप लोग यहाँ पर हैं। आज के इस सेशन में स्टूडेंट्स को हम लोग कोशिश चाहेंगे कि ना आप लोग गाइड करें, आप लोग अपना पूरा एक्सपीरियंस शेयर करें, आप लोग बताएं कि आपकी जर्नी कैसे रही थी। तो स्टार्ट करेंगे अमन से। तो अमन, सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगा कि ये आपका पहला गेट अटेम्प्ट था या इससे पहले भी आपने गेट के लिए प्रिपेयर किया था, गेट दिया था?
ये मेरा एक्चुअली सेकंड गेट अटेम्प्ट था। इससे पहले मैंने gate 22 में दिया था जब मैं फोर्थ ईयर में था। फोर्थ ईयर में प्रेपरेशन स्टार्ट करी थी मैंने। तो मैं प्रेपरेशन 2021 से कर रहा था।
ओके ओके,
तो उस टाइम शायद या तो मैं टाइम मैनेज नहीं कर पाया, मेरा सिलेबस काफ़ी छूट गया था 22 के अटेम्प्ट तक आते आते। तो मैंने शायद थर्मल और फ्लूइड्स का पार्ट पूरा ही छोड़ दिया था, ऑलमोस्ट 25-30% सिलेबस पूरा ही छूट गया था मेरा। और जब मैंने अटेम्प्ट दिया, जो दिया बस उसको स्ट्रॉन्ग रख कर दिया था, तो उस बेसिस पर रैंक उस टाइम थी 1282 रैंक। तो इतनी इंप्रेसिव नहीं थी, और बेटर करनी थी। फिर लगा कि थोड़ा सी सिलेबस बचा है, पूरा कर लेते हैं तो प्लेंटी ऑफ टाइम मिलेगा रिवीजन का, प्रैक्टिस का। तो इस कारण से फिर मैंने एक बार और होप्स हाई रखी और चलो एक बार और मेहनत कर दी। उसके बाद फ्लूइड्स का सबसे पहले कवर किया जो बच गया था। फिर धीरे धीरे रिवीजन स्टार्ट करा। फिर रास्ते में gate wallah मिला, तो gate wallah के टीचर से और अच्छा सारा सपोर्ट मिल गया, क्रैश कोर्स अटेंड किया। फिर जैन तक आते आते जो क्लासेस चली ओवरनाइट, वो लाइव नहीं देख पाया क्योंकि वो स्लीप साइकिल की प्रॉब्लम थी मेरे साथ, बहुत सेंसिटिव है, बहुत जल्दी बिगड़ जाती है। तो मैंने क्या करा फिर एक दिन जैसे PYQ session हुआ तो नेक्स्ट डे अब उसको रिकॉर्ड हो चुका है, रिकॉर्डेड ही पूरा देख लो, तो मैं उसको फॉलो करा, सुपर 30 सीरीज फॉलो करी, मैंने काफ़ी चीज़ें gate wallah की फॉलो करी थी, तो वो बहुत बेनिफिशियल रही एंड टाइम पर। और काफ़ी क्वेश्चन जब सामने आए थे gate 23 में, तो ऐसा देख के लग रहा था कि ये किया था सॉल्व, ये अभी एक हफ्ते भर पहले ही सॉल्व किया ऐसा क्वेश्चन, ये ऐसी करवाया था प्रूव करने, ऐसी करवाया था कुछ लोग सर ने।
तो उसकी हेल्प रही और उसके बाद फाइनली चलो all well that ends well, तो रिजल्ट अच्छा रहा फिर all in all.
Very good, very good यार। ekmishal, हम आपसे भी जानना चाहेंगे, क्या ये आपका पहला gate अटेम्प्ट था या इससे पहले आपने अटेम्प्ट किया है?
सर ये मेरा एक्चुअली थर्ड अटेम्प्ट था। तो मैंने सर फर्स्ट अटेम्प्ट जब मैं थर्ड ईयर में था, क्योंकि सर हमारे टाइम से ही ऐसा हुआ था कि थर्ड ईयर वाले एलिजिबल हुए थे gate देने के लिए।
ओके,
तो सर उस समय थर्ड ईयर में, मतलब जब मैं थर्ड ईयर में था तो उस समय मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था। तो सर उस समय तो क्या हुआ था कि बहुत टाइम स्पैन बहुत कम था प्रिपरेशन का। तो सर मेरा भी कुछ ऐसी था कि मैंने 40% ही सिलेबस तैयार करा था। तो उस बेसिस में सर हमने मतलब दोस्तों वोस्तों का ग्रुप बनाया था, फिर हमने जो भी हो सकता था ऑनलाइन ही पढ़ाई करी थी यूट्यूब वगैरह की मदद से। तो सर तो वो सर 40% की तैयारी के साथ ही दिया था। और सर मेरी रैंक 5902 आई थी सर उस समय फर्स्ट अटेम्प्ट में। उसके बाद सर फिर जब मैं फाइनल ईयर में गया था तब फिर मैंने अच्छे से पढ़ाई करी थी सर, थ्योरी वगैरह बहुत अच्छे से पढ़ाई करी थी, मतलब अपने बेस्ट ही दिया था। बट सर फिर ये मैंने सेकंड ईयर में गलती ये करी थी कि मैंने टेस्ट सीरीज एक भी नहीं दी, मतलब सिर्फ टॉपिक वाइज टेस्ट दिए थे और मेन जो टेस्ट सीरीज होती है वो दे नहीं पाया था। तो सर उसकी वजह से भी फिर मेरा 2022 का अटेम्प्ट वो भी इतना अच्छा नहीं रहा था। और सर मेरी रैंक 3800 आई थी सेकंड अटेम्प्ट में। फिर सर जब फाइनल ईयर हो गया था, फिर एक साल फिर जब मतलब लग गया था कि ठीक है अब अच्छे से तैयारी करनी है अच्छी स्ट्रेटेजी के साथ, तो सर प्रॉपर प्लानिंग के साथ तैयारी करी थी और वो सारी वीकनेसेस पे काम करा जो फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्ट में मुझे लग रहा था कि क्या कमी रह गई, क्योंकि थ्योरी सर मेरे हिसाब से मैंने बहुत अच्छे से पढ़ी थी। तो सर वही फिर टेस्ट सीरीज वगैरह देना स्टार्ट करी थी, तो उसकी वजह से सर लगा है कि थोड़ा इंप्रूवमेंट तो हुआ था, उसकी वजह से सर इतने मार्क्स आए आज।
वेरी गुड यार, वेरी गुड। तो ये जान के मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप दोनों ने गिव अप नहीं किया, आप लोग लगे रहे और उस चीज का आप लोगों का रिजल्ट भी मिला। और यही चीज मतलब हम सारे टीचर्स जो हैं वो अपने सारे स्टूडेंट्स को बताते हैं, क्योंकि यूजुअली ऐसा होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में इतना बड़ा कंपटीशन है, इतना बड़ा एग्जाम है, तो बहुत मुश्किल होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हम लोग एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक परफॉर्म कर जाएं। क्योंकि यार देखो, आप कितना भी गाइडेंस ले लो, लेकिन ना जब आप पहली बार जब एग्जाम फेस करते हो, ये आप लोगों ने खुद ही मतलब ये चीज महसूस की होगी ना कि जब पहली बार आप एग्जाम देते हो तो वो कुछ सरप्राइजिंग चीजें होती हैं, कुछ ऐसी चीजें होती है जिसको हम लोगों ने पहले ही प्लान नहीं किया था, कुछ ऐसी चीजें होती है जब एग्जाम देने के बाद जब हम आते हैं और एनालाइज करते हैं तब समझ में आता है कि शायद ये मेरे को ऐसे करना चाहिए था, ये मुझे शायद ऐसे करना चाहिए था, या फिर मेरी प्रिपरेशन ऐसी होनी चाहिए थी। तो वो छोटी मोटी गलतियां रह जाती हैं जिसकी वजह से शायद पहले अटेम्प्ट में आप उतना अच्छा ना कर पाए, लेकिन अगर आप लगे रहें, अगर आप गिव अप ना करें, तो आप आगे जाके बहुत अच्छा कर सकते हैं। अच्छा, मैं ये भी जानना चाहूंगा यार, अमन और ekmishal, आप लोग कौन से कॉलेज से हैं? तो अमन, आप कौन से कॉलेज से हैं?
सर मैं GSITS Indore से हूँ। GSITS Indore.
Indore से। अरे वाह, वेरी गुड यार, मैं भी इंदौर से ही हूँ। GSITS तो आना जाना, मतलब मैंने GSITS में क्लास भी ली थी एक बार, शायद आप लोगों के सीनियर्स की ली होगी।
अच्छा
ekmishal, आप कहाँ से?
सर मैं NIT सूरत से हूँ सर।
NIT सूरत से हैं। बहुत बढ़िया यार, बहुत अच्छा लगा। मैं ये जानना चाहूंगा कि आप लोगों की रिवीजन की स्ट्रैटेजी क्या थी, क्योंकि क्या है ना, जब आप एक बार कोई सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं उसके बाद आप दोबारा जब उस चीज को प्रिपेयर करते हैं, आप जब दोबारा शायद gate के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे तो अब आपको भी ये प्रॉब्लम फेस हुई होगी कि इस चीज को मैं दोबारा से कैसे, मतलब जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल मैंने एक बार तो पढ़ लिया, पूरे कॉन्सेप्ट मैंने एक बार तो समझ लिए, अब दोबारा मुझे पढ़ना है तो क्या मैं जीरो से स्टार्ट करूं या फिर मैं प्रॉब्लम्स बनाना स्टार्ट करूं, कैसे आप लोगों की क्या स्ट्रैटेजी थी? अमन, आपकी क्या स्ट्रैटेजी थी?
सर, रिवीजन के लिए मुझे स्ट्रैटेजी ये थी कि अगर रिवीजन स्टार्ट करना है तो उससे पहले मेरे पास मटेरियल पूरा सॉर्टेड होना चाहिए। और रिवीजन मैं मानता हूँ कि अब रिवीजन के लिए वापस बुक नहीं खोलनी चाहिए, आप रिवीजन करना है अपने ही नोट्स में से वापस करो। तो उसके लिए एक सेट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स तो रेडी रखो, मतलब एक एक छोटी छोटी डिटेल उस नोट्स में तैयार रखो। अभी इसे शॉर्ट नोट्स, माइक्रो नोट्स, उसका टेंशन अभी नहीं लिया अगर हम पहली बार नोट्स बना रहे हैं तो। एक बार एक सेट ऑफ, मतलब एक छोटी सी लाइब्रेरी है मेरे पास, उस सारे ही नोट्स मैंने करे हुए हैं। तो अब रिवीजन करना तो मैं उन नोट्स को रेफर करता था। और रिवीजन में ऐसा नहीं था कि मतलब पूरा सब्जेक्ट आज एक दिन में करना है। जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स उठाया, उसका एक टॉपिक ले लिया थर्मल स्ट्रेसेस, तो चलो आज से थर्मल स्ट्रेसेस पे फोकस करते हैं, उसका रिवीजन करते हैं, फॉर्मूला, थ्योरी और PYQs अगर कुछ है तो अच्छे, और कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल रहा है तो वो। तो ये 4-5 स्टेप के साथ 1 या 2 दिन का मैं रिवीजन किसी एक टॉपिक को अच्छे से देता था।
ओके, ekmishal, आपकी क्या स्ट्रैटेजी थी?
सर मेरा ऐसा रहता था कि मैं सर मैंने जब नोट्स बनाए थे, जो मेरे बड़े वाले नोट्स थे जिसमें मैंने एक एक चीज़ लिखी हुई थी, तो सर स्टार्टिंग के जो महीने होते हैं जैसे मतलब जून जुलाई इनिशियल जो मंथ्स होते हैं, उस समय तो सर जब मैं एक सब्जेक्ट उठाता था उसको पूरा रिवाइज करता था, तो सर उसमें टाइम ऑब्वियसली थोड़ा ज़्यादा लगता है। कई कई बार सर एक सब्जेक्ट में पूरा एक दिन भी जाता था। बट सर फिर मेरे को बाद में लेटर रियलाइज हुआ कि ठीक है वो अच्छा ही हुआ था सर, क्योंकि उससे मेरे को लास्ट तक आते आते मतलब जब अक्टूबर तक मेरे को सही में याद हो गए थे सारे फॉर्मूले, एक एक टिप्स पे याद हो गए थे। उसके बाद फिर सर मैंने वो जो शॉर्ट नोट्स बोलते हैं वो बनाए थे खुद ही, कि ताकि मेरे को जब फरवरी में पूरी बुक पूरी कॉपी से ना पढ़ना पड़े। तो सर ऐसे मैंने करा था, मेरा पूरा एक एक सब्जेक्ट पकड़ता था सर, मैं लिख देता था कि कौन से सब्जेक्ट को, वो अपने आप पता चल जाता है कि एक हफ्ते से ज्यादा हो गया कि हमने रिवीजन करा नहीं है इसका, तो मैं उस हिसाब से सब्जेक्ट सेलेक्ट करता था और सर फिर पूरी कॉपी का रिवीजन अच्छे से करता था। और सर सेकेंडली सर मैं सिर्फ एक तो थ्योरी का रिवीजन करता था, सेकेंडली हर सब्जेक्ट के सर कुछ अच्छे क्वेश्चंस होते हैं जो हमने नोट करे हुए होते हैं, जो हम टेस्ट सीरीज में दे रहे हैं, जो हमें टेस्ट सीरीज में दिख गए, कुछ अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, कुछ हमने कॉपी में नोट करे हुए होते हैं, कुछ बुक मार्क्स किए हुए होते हैं। तो सर मैं ये मेक श्योर करता था कि मैं उन क्वेश्चंस को भी एक बार अच्छे से देख लूँ।
क्योंकि सर उससे फिर वाली क्लैरिटी भी आती है कि हाँ न्यूमेरिकल सॉल्विंग में कैसे कैसे कॉन्सेप्ट है अलग अलग किस्म के वो। और सर और मैं तीसरी चीज़ ये भी करता था कि उस हमने जो टेस्ट में मिस्टेक्स हुई है उस सब्जेक्ट में सर, उन मिस्टेक्स को भी मैं दोबारा रिवाइज करता था। तो ऐसे मैं सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट पूरे रिविजन करता था सर एक बारी में।
Good good good. यार यहाँ मैंने एक चीज नोटिस की, जैसे हम लोग जब प्रिपरेशन करते रहते हैं तो बहुत सारे हम लोग ऐसे प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी डिस्कस करते हैं, टीचर्स बताते हैं, कई सारे टॉपर्स बताते हैं, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई एक ही स्ट्रैटेजी जो है वही आपको सफलता दिला सकती है। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है, आप दोनों के लगभग मार्क्स सेम है, लगभग रैंक सेम है, लेकिन आपकी स्ट्रैटेजीज में डिफरेंस था। And whichever suited you, whichever suited your personality, आप लोगों ने वो स्ट्रैटेजी यूज की and then it gave you the best result. तो ये चीज मेरे को ऐसा समझ में आ रहा है कि मतलब हर किसी की स्ट्रैटेजी में थोड़ा थोड़ा अंतर हो सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप कोई एक पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को लेकर चलोगे तो उसी से ही आपका भला होगा, उसी से ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अलग अलग स्ट्रैटेजी हो सकती है। तो ये रिवीजन की स्ट्रैटेजीज हो गई, मतलब इसके कुछ ऐसे सिंपल रूल्स हैं, जैसे आप दोनों ने ही रिवीजन को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी, आप दोनों ने ही नोट्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी, तो ये कुछ चीजें तो बेसिक हैं जो फिक्स हैं, लेकिन इसके अलावा इसके आसपास की चीजें आप लोग थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं अपने हिसाब से, है ना। आप लोगों का स्टडी शेड्यूल क्या रहता था?
यस सर, वो सर स्टडी शेड्यूल मेरा दिन के 8 बजे स्टार्ट हो जाता था। सुबह 8 तक उठ जाऊँ, 8:30 तक पढ़ने बैठ जाऊँ, फिर 2 घंटे की एक सिटिंग रही, उसके बाद ब्रेकफास्ट बनाया, उसके बाद वापस आए, आधे घंटे बाद बैठ गए, फिर 2 बजे तक पढ़ा, लंच किया, फिर थ्रू आउट the afternoon पढ़े, शाम को जिम, जिम से वापस, उसके बाद फिर से एक सिटिंग होती थी। 8 से 10 आवर्स मेरा एवरेज होता था। शेड्यूल मैंने सब्जेक्ट की अगर फेवरेटनेस को देख के देखे तो बिल्कुल ऐसा ही करा था कि जो सबसे अच्छे फेवरेट लगते सबसे पहले उनको निपटाओ, जो नहीं आते वो कॉन्फिडेंस अभी गिरा देंगे अगर अभी से उठा लिया तो। तो सबसे पहले फिर मैंने, भले मेरा फ्लूइड बचा हुआ था, बहुत सारा बचा हुआ, बट मैंने स्टार्ट किया इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से फिर से रिवाइज करना, मशीन डिजाइन उठा लिया, साथ साथ में थर्मोडायनेमिक्स और वो सब चला, जबकि सिलेबस कंप्लीट नहीं है मेरे लिए। तो जब एक बार वो हो गया तो एक बार वापस होल्ड आ गया, क्योंकि मैंने जब शायद फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद 2-3 महीने का ब्रेक ले लिया था, मुझसे बुक्स नहीं उठ रही थी, मैं फोकस नहीं कर पा रहा था, टेबल पे नहीं बैठ पा रहा था। जब 2-3 महीने बाद थोड़ा रिफ्रेश हुए, वापस आए, तो अब फुल एनर्जी के साथ है कि ठीक है अब उठाते हैं, पर उठाने के सबसे पहले फेवरेट चीजों को इंपॉर्टेंस दो। फेवरेट चीजों में वही सारे डिजाइन के सब्जेक्ट्स हो गए, साथ में मैंने पैरेलली थर्मल साइंसेस और फ्लूइड्स के सब्जेक्ट्स चलाए, और मेरा शायद से सितंबर अक्टूबर तक आते आते सिलेबस 80-90% तक हो चुका था, क्योंकि मुझे एग्जाम्स भी कुछ फाइट करनी थी उस टाइम तक, सिलेबस पूरा होना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था उस टाइम। तो हाँ, अक्टूबर मैक्स टू मैक्स नवंबर तक आते मेरा सिलेबस हो गया था। दिसंबर के बाद से मेरा टेस्ट सीरीज का, मेरे पास क्वेश्चन सॉल्विंग का और मेरे पास रिवीजन का शेड्यूल स्टार्ट हो गया था।
तो अमन, मैं जानना चाहूंगा कि अब 34 रैंक तो आ गई, तो अब आगे क्या सोचा है, कैसे इस रैंक को यूज करना है, क्या चाहते हैं आप आगे?
सर ऑनेस्टली मैं बताऊं, मुझे 34 रैंक इतनी खुशी है, बट साथ ही साथ ऐसा भी लग रहा है कि मैं रैंक पे एक्चुअली अब करूँ क्या, क्योंकि जब मुझे gate की प्रिपरेशन करनी थी, जब मैंने स्टार्ट की थी सोच के, तो सोच के की थी कि PSU होगा मेरे पास, ऐसी कोई जॉब या कोई रिसर्च सेक्टर में DRDO ISRO की उनकी जॉब अगर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। मेरा अभी रिसेंटली फेब में एक PSU का इंटरव्यू क्लियर हो गया, मैं रिजल्ट्स का वेट कर रहा हूँ। मेरा अभी अपकमिंग 2 वीक्स के अंदर DRDO का भी इंटरव्यू है। मैं कहा अगर इनमें से कहीं हो जाता है, फाइनली मैं कहीं चला जाता हूँ अगर, तो फिर मैं 34 का करूंगा क्या? तो वो सोच सोच के इतना बुरा लग रहा है कि अच्छी रैंक तो लाया, मेहनत तो बहुत की थी, पर अब ये तो पहले gate के हिसाब से सब हो गया मेरा।
नहीं, लेकिन ये जरूर है कि मतलब इस चीज से आपको काफी काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस तो आया ही होगा। तो भले आप इस रैंक से किसी जगह एडमिशन ना ले, लेकिन I am sure कि आगे जिंदगी में है ना, जब भी कभी आपको कोई बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस देखने को मिलेंगे ना, तो इस चीज से आपको बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा। ऐसा एग्जाम जिसमें आपने पहले उतनी अच्छी रैंक नहीं लाई, लेकिन अब इस बार 34 आए, तो ये एक बहुत बढ़िया चीज होती है। क्योंकि मेरे को याद है कि जब मैं भी कभी फंसता था ना, जब मैंने gate क्लियर कर लिया था, तो मेरे को कभी भी ऐसा डाउन फील होता था, तो मैं यही सोच सोच के अपने आप को कॉन्फिडेंस देता था कि अगर मैं वो कर सकता हूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ। तो I am sure आपके साथ भी ये होगा आगे जाके।
यस सर, वो बिल्कुल है, कॉन्फिडेंस मिलता है उस चीज से। और एक चीज और रहती है दिमाग में कि बहुत अच्छे अच्छे जॉब्स के टेम्पटेशन रेजिस्ट कर लिए, तो आगे कुछ भी ऐसे कभी क्रॉस रोड्स आए कि या तो ईजियर पाथ चुन लो या थोड़ा सा चैलेंजिंग पाथ, बट अच्छे रिजल्ट्स देगा, अच्छे रिटर्न्स देगा, तो हाँ वो कॉन्फिडेंस आएगा कि चैलेंजिंग पाथ की तरफ चलते।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ekmishal, आपके क्या प्लान्स है इस AIR 36 से आप क्या करना चाहते हैं?
सर ऑब्जेक्टिव तो सर स्टार्टिंग से gate देने का यही था कि PSU jobs मिल जाए सर। बट फिर सर जब रैंक नहीं आई थी फर्स्ट दो अटेम्प्ट्स में, तो सर एक और मोटिवेशन आ गया था कि तीसरे अटेम्प्ट में सर कि अब खुद को प्रूव करना है कि मतलब जब ऐसा लग रहा है कि हम निकाल सकते हैं पेपर, तो इस बार एक्चुअली प्रूव करना है खुद को। तो सर एक वो मेरे लिए थर्ड अटेम्प्ट में ज्यादा बड़ा मोटिवेशन बन गया था कि रिजल्ट कैसा भी हो बट इस बार अपना बेस्ट देना है, अपनी मतलब अपना जितना बेस्ट हो सकता है वो देना है सर। ये मेरा सर थर्ड अटेम्प्ट में मोटिवेशन था।
गुड।
और सर अल्टीमेट गोल तो इस रैंक से सर यही रहेगा कि जितनी बेस्ट PSU jobs मिल सके उसमें सर ट्राई करूंगा।
सो I hope आप लोगों को आप लोगों की ड्रीम जॉब मिले और आप लोग बहुत अच्छा करें आगे लाइफ में भी। अच्छा, मैं एक लास्ट चीज आप दोनों से ये पूछना चाहूंगा कि आप लोगों के लिए मोटिवेशन का फैक्टर क्या था, वो क्या चीज थी which kept you going, क्योंकि आप लोगों ने साल दर साल इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर किया है और कभी भी आप किसी एग्जाम के लिए ना बहुत लंबे समय तक जब प्रिपेयर करते हैं तो it is very important that you kept motivated. तो वो क्या चीज थी which kept you going, which motivated you?
सर सबसे पहले जो मोटिवेशन था वो ये रीज़न था कि मैं यहाँ पर आया क्यों, क्यों मुझे गेट देना था। मेरे पास क्या जॉब नहीं थी कॉलेज में, क्या जॉब्स आ नहीं रही थी कॉलेज में, क्या शॉर्टेज थी, कुछ भी नहीं थी, बट मैं यहाँ पर क्यों आया, क्यों मैंने डिसाइड किया कि मुझे गेट फाइट करनी है, एक नहीं दो बार फाइट करनी है। और अगर मैं सर अपना पर्सनली बताऊं, मैं सेकंड ईयर में सच में इतना इमेच्योर था और इतना मतलब क्या पता नहीं किस चीज़ में था कि मैं सोचा था क्या ये लोग गेट दे रहे हैं, कि क्या करेंगे गेट दे देकर। और मैं सच में ये सोचता था, और लाइफ ऐसे टर्न करके आई कि दो बार गेट देना पड़ेगा मुझे। तो मैं बस ये सोचता था मैं यहाँ पर आया क्यों, गेट क्यों डिसाइड करा, वो चीज़ मुझे मोटिवेट करती थी। और फिर सर फैक्टर्स ये भी थे कि घर वाले काफ़ी सपोर्टिव थे इस चीज़ को लेकर, कर टेक your time. मैं एक अपने दिमाग में बना के बैठा था कि मैं 22 का हो गया हूँ तो अब मुझे पेंशन ड्रॉ करना शुरू कर देनी चाहिए। पर घर वालों ने बताया कि तुम सिर्फ 22 के ही हो, तुम बहुत यंग हो, अभी कर लोगे, थोड़ा हसल करो, इतनी इसको ऐसा मत मान लो कि इतनी बड़ी एज हो गई तुम्हारी अभी कोई। तो उन्होंने सबसे पहले ये दिलाया कि यंग हो, टाइम है, कर सकते हो, दे सकते हो, टाइम चला जाएगा तो नहीं दे पाओगे, फिर सिर्फ रिग्रेट रहेगा कि ट्राई कर लेता हूँ उस एज में। तो वो चीज़ सबसे बड़ा मोटिवेशन थी कि अभी टाइम है, अभी एनर्जी है और अभी नथिंग टू लूज है। अगर एक जॉब की सैलरी की बात करूँ, 30 तारीख को मेरे अकाउंट में कुछ नहीं आ रहा, वो चीज़ कंटिन्यूड रहेगी, तो तेरे पास हारने के लिए कुछ नहीं।
Yes,
तो मैं क्यों ना एक अच्छी फाइट मारी दूँ ना इसको, एक बैठ के कर लूँ मेहनत, एक बार दे दूँ पूरे अग्रेशन के साथ इसको। तो बस वही चीज़ सर मोटिवेट करके रखा।
good, good, good. And what about you, Ekmishal?
Sir मेरा सर जो पहला अटेम्प्ट था उसमें तो सर कोई मोटिवेशन नहीं था, हम दोस्त लोग थे तो उन्होंने ही मुझे बताया था कि अब थर्ड ईयर वाले दे सकते हैं। तो जब वैसे भी सर कोविड में हम घर पे ही बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा था कि वैसे भी जब ऐसे ही बैठे हुए तो ट्राई कर लेते एक बार पेपर का। तो सर उस समय फिर ऐसे ही ट्राई करा था सर, कोई मोटिवेशन नहीं था, शायद इसलिए सिलेबस भी ऐसे ही करा था, बस 40% ही तैयार। लेकिन सर जब एक बार दे दिया था उसके बाद सर ये हो गया था कि ठीक है ये पेपर निकाला जा सकता है। तो फिर अपने सेकंड अटेम्प्ट में बहुत अच्छा वो मारा था कि रैंक इंप्रूव करनी है फाइनल ईयर मैं ऐसे नहीं जाना चाहता कि कॉलेज खत्म हो जाए और मेरे पास कोई जॉब ना हो। और सर मेरे को फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद लग ही गया था कि ठीक है पेपर क्रैकेबल है, अगर अच्छे से तैयार करोगे तो निकल जाएगा। तो सर सेकंड अटेम्प्ट में मोटिवेशन यही था कि फाइनल ईयर के बाद ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई जॉब नहीं है, या फिर मतलब जब कैपेबल हो तो जॉब होनी चाहिए। बट सर सेकंड ईयर में सेकंड अटेम्प्ट में फिर वो नहीं हुआ। फिर सर थर्ड अटेम्प्ट में मोटिवेशन ये हो गया कि नहीं इस बार खुद को प्रूव करना है सर, जैसे मैंने बताया मेनली सर जॉब वॉब तो ठीक है, वो एक तरफ था कि जॉब तो चाहिए ही, बट सर थर्ड अटेम्प्ट में मोर ज्यादा मोटिवेटिंग मेरे को यही लगता था सर, जब भी मतलब प्रिपरेशन में होता है सर कि कुछ दिन आपके खराब जाते हैं, कुछ दिन आपकी बिल्कुल पढ़ाई नहीं होती, या किसी दिन टेस्ट में मार्क्स कम आ गए तो हम ज्यादा सोचने लगते हैं कि क्या हो रहा है ऐसा सर, मतलब होता ही है। तो उस टाइम सर मैं खुद को यही बताता था कि कोई बात नहीं, इस बार नहीं करना है, बस इस बार पुश ही करते रहना है। अब अगर हमें लगता है, अगर सर वो थर्ड अटेम्प्ट में सर बस खुद से ही खुद को मोटिवेट करके पुश करता रहा सर और अपना बेस्ट देता रहा, इररिस्पेक्टिव ऑफ the result कैसा होगा। तो सर ऐसे ही मोटिवेट करता रहता था मैं अपने आप को खुद वीक डेज में।
ग्रेट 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 यार, ये बहुत सुन के अच्छा लगा मेरे को कि मतलब ये चीज तो मैंने देखी है जितने भी टॉपर्स से हम लोगों ने बात की है ना, कि कोई ना कोई ऐसी चीज होती है मोटिवेशन जो उन लोगों के अंदर रहता है, जो साल भर 2 साल तक वो उनके अंदर लगता रहता है, वो लगे रहते हैं उस चीज को कंटिन्यूअसली, उस चीज को पकड़ के रखते हैं। अगर आपके पास ऐसा कोई फैक्टर नहीं है, ऐसा कोई पॉइंट नहीं है ना कि आप लोगों ने प्रिपरेशन क्यों स्टार्ट की, किसी को बस देख के स्टार्ट कर दी या फिर बिना क्लैरिटी के स्टार्ट कर दी, तो ऐसा होता ही है कि कुछ टाइम के बाद जो है वो आप डिमोटिवेट होने लगते हो। खासकर जैसा आपने बताया कि कुछ दिन बुरे जाते हैं, कुछ दिन ऐसा होता है कि टेस्ट में अच्छे मार्क्स नहीं आए, कुछ दिन ऐसा होता है कि सवाल नहीं लग रहे हैं, ये सब्जेक्ट थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, तो वो गिव अप करने की इच्छा होने लगती है अगर आपके पास कोई ऐसा मोटिवेशन ना हो। तो एक स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन का होना बहुत जरूरी है, इसके साथ साथ एक अच्छा गाइडेंस होना भी बहुत जरूरी है, और इसके साथ साथ मेहनत तो करनी ही है। So very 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 congratulations to both of you once again. We all wish कि आप लोग लाइफ में और बहुत अच्छा करें, आप लोगों की ड्रीम जॉब आपको मिले, उस जॉब में भी आपको बहुत ज्यादा सक्सेस मिले। Thank you so much for coming on to this platform, and thank you so much for sharing all your experiences, all your strategies with all our students. Thank you so much guys. Thank you so much.
Thank you so much for having us.
और sir मैं एंड में बस एक बार सर एंड में बस मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ सर, मैं रामानंद सर से सर बहुत, उन्होंने मतलब रामानंद सर से ही पढ़ा हूँ सर, और आदित्य पाल सर से भी इंडस्ट्रियल पढ़ा हुआ है।
बिल्कुल,
मतलब पहले सर आपकी मैंने मैकेनिक्स की इतनी वीडियोस देखी हुई है, जो आपकी वो सीरीज आती थी कॉन्सेप्ट्स इन मिनट्स, तो सर मैं आपको मतलब प्रणाम करना चाहता हूँ सर, बहुत आपका बहुत support रहा था sir during this preparation.
thank you, thank you, thank you so much, thank you so much.
Thank you so much sir.
Sir एक बात मैं भी कहना चाहता हूँ सर,
Yes yes,
मुझसे बहुत मतलब मेरे लिए भी नई चीज़ है कि ऐसी रैंक आई और फिर इतने सारे एस्पिरेंट्स मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सर आपकी स्ट्रैटेजी क्या है, भैया आपकी स्ट्रैटेजी क्या है। मैं सोच रहा हूँ भैया सर मैं आपकी एज का ही हूँ या आपसे छोटा ही हूँ शायद। और वो मुझसे बुक्स पूछते सबसे ज्यादा तो, और मैं सोच रहा था कि मेरे पास एक्चुअली एक भी बुक नहीं है, मेरे पास जो है वो सिर्फ लेक्चर्स है सर आपके 2021 से जो मैंने आपके लेक्चर्स के नोट्स बनाए वो कॉपी आज तक 2 साल से प्रिजर्व है वो कॉपी, और उसी के बेसिस पे मेरे पास एक बुक नहीं है मैकेनिकल की, मैंने कभी नहीं खरीदी। लोग कहते थे पी के नाग इसके लिए, सेम जल उसके लिए, ये वाली बुक मैकेनिक्स के लिए, ये वाली, ये मैं कभी रिलेट नहीं कर पाया उस चीज से। मेरे पास नोट्स थे, वो गोल्ड थे मेरे लिए सर, उससे सब हो गया मेरे दोनों अटेम्प्ट अच्छे से गए उससे।
ये बहुत बहुत अच्छा लगा मेरे को सुन के। एक एक्चुअली में होता क्या है मालूम है, आज की डेट में प्रॉब्लम ये हो गई है कि ऑनलाइन क्लासेस और ये ऑनलाइन इतने सारे रिसोर्सेज हो गए हैं ना कि बच्चे मतलब इस रेस में लगे रहते हैं कि हम लोगों को बेस्ट ये मिल जाए, बेस्ट वो मिल जाए, बेस्ट बुक्स मिल जाए, बेस्ट नोट्स मिल जाए, यहाँ से भी ले लो वहां से भी ले लो, और ये सब जमा करते करते है ना आपके पास ना बहुत अच्छी लाइब्रेरी तो बन जाती है, लेकिन उसके बाद फिर आप कंफ्यूज हो जाते हो कि इसको मतलब मैं यूटिलाइज कैसे करूं। तो मेरे हिसाब से तो ये है कि मतलब पढ़ा बहुत सारे लोग रहे हैं, बुक्स बहुत सारी हैं, नोट्स बहुत सारे हैं, उसमें बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें होंगी, आप लेकिन अगर किसी एक चीज को अपना मान लेते हो, जैसे आपने बोला कि आपने किसी एक को गुरु मान लिया, आपने किसी एक के नोट्स को मान लिया कि भाई ये गोल्ड है, ये इस पे मैं फोकस करूंगा, तो बस उसके ऊपर ना एकदम आंख मूंद के विश्वास करो और बस उस पे कॉन्सेंट्रेट करके अपनी तैयारी करते जाओ। वरना यही होगा कि आपको हमेशा लगता रहेगा कि अरे यार मैं वो कर लेता हूँ वो ज्यादा अच्छा रहेगा, मैं वो देख लेता हूँ वो ज्यादा अच्छा रहेगा, मैं ये बुक से पढ़ लेता हूँ, मैं वो नोट्स डाउनलोड कर लेता हूँ, और आप इसी में लगे रहोगे। तो ये बहुत जरूरी है कि ना आप पहले से ही डिसाइड कर लो कि ये मेरे रिसोर्सेज है, मैं इनको यूज करूंगा और बस मैं इसी को लेके आगे बढ़ूंगा। आप लोगों से मैं ये भी एक्सपेक्ट करूंगा यार कि अब देखो आप जैसे जैसे आपने बोला ना कि बहुत सारे लोग आपको मैसेज कर रहे हैं, आप उन्हीं के एज के हो, लेकिन यार ये आपने जो ये अचीव किया है ना, तो आपने ये जो जर्नी की है ये आपको बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस बना देती है उन सब लोगों से। तो अपना एक्सपीरियंस ऐसे ही शेयर करते रहना और अपने जितनी भी स्ट्रैटेजीज वगैरह है वो अपने जूनियर्स को, अपने साथ वालों को जरूर बताते रहना। उससे कहीं ना कहीं किसी ना किसी का फायदा होगा, आपको वो और अच्छा लगेगा जब कल को कोई आपको मैसेज करके कॉल करके बोलेगा ना कि आपकी स्ट्रैटेजी की वजह से, आपके मार्गदर्शन की वजह से मेरा भला हो गया, तो आपको और बहुत अच्छा लगेगा।
Yes sir.
तो बिल्कुल आप इसी तरीके से सबको मोटिवेट करते रहना और सबको गाइड करते रहना।
Sure sir.
Yes sir,
Okay, तो thank you so much, thank you so much.
thank you sir.
Thank you so much sir.